नमश्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम है निदी दोस्तों, आज के समय में मुझे लगता है हम में से 90% लोग smartphone यूज करते हैं इस वीडियो को भी आप किसी ना किसी smartphone की स्क्रीन पर ही देख रहे हों यदि आपका phone Samsung का phone है, तो आपके लिए विशेश कर ये news article है not only for the Samsung users, बलकि Android users के लिए भी है और हम जो laptop पर Google Chrome का इस्तिमाल करते हैं, उसके लिए भी है जहां एक तरफ technology ने हमें बहुत जादा सहूलियत प्रुवाइड की है बहुत जादा चीजों को आसान कर दिया है, वहीं इसकी अपनी कुछ vulnerabilities भी है कुछ कमजोरियां भी है, कुछ खामियां भी है जिसके चलते हम, हमारा data, हमारी information is at risk a lot of times, अगर उसमें breach होता है तो इस सम्बन में सरकार के द्वारा एक high risk alert issue किया गया है सभी Samsung mobile users को यहाँ पर सरकार ने एक warning issue की है और बताया है कि आपको यही समय है to take an action क्या है वो, क्या आपको करना चाहिए या क्यूं यह alert जारी किया गया इन सब चीजों के बारे में detail में बात करते हैं चली शुरुआत करते हैं news से सभारतिय सरकार ने एक additional security warning issue की है सवते जिसमें specifically, मैं फिर से कहूंगी specifically target किया गया है Samsung Galaxy phones के users को जिन भी लोगों के पास Samsung Galaxy के phones है उनके लिए specifically यह high security warning high risk warning issue की गया है यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि security advisory जो है वो आई है from the Indian Computer Emergency Response Team which is the certain जिसके बारे में हम सब जानते ही है जिसमें highlight किये गए है multiple vulnerabilities बहुत सारी खामियां या कमजोरियां जो की impact कर सकती है लाखो Samsung Galaxy phones को चाहे वो पुराने हो या नए models हो कौन-कौन से models specifically high risk पर है इसके बारे में भी आगे मैं आपको बताने वाली हो please see this video complete इसको पूरा देखिएगा security alert जो जारी किया गया है इसको categorize किया गया है as high risk यह high risk है जिसमें emphasize किया गया है जो भी existing Samsung users है वो promptly अपने phones को update करें आप immediately अपने phones को update कीजें यहाँ पर urgent need बताई है आपको update करने के लिए जो government advisory जारी की गई है जो आपका operating system है यानी android Samsung में android use होता है and the firmware जो भी आप firmware यूज करने हैं उसको भी आप update कर लिजे इसके बारे में बात करने से पहले यह मेरा चोटा सा introduction है दोस्तों यह मेरा telegram channel है जहाँ पर आप मुझे follow कर सकते हैं अभी class की update schedules pdf के लिए ndlive10 मेरा code है जिसका आप इस्तिमाल कर सकते हैं offline subscription लेने के लिए अन academy का to avail the best discount in our or at our offline centers इसके लावा description box में और comment section में pinned comment में आपको एक counseling form मिलेगा जिसको आपको fill करना है और use करना है मेरा code ndlive10 so that I also get to know कि आपने मेरा code use किया and I can help you in your preparation unacademy IS यानि जो हमारे offline centers है वहाँ पर admissions open है आपके 2025 के लिए जो foundation program है उसके लिए यहाँ से अपनी IS की journey आप शुरू कर सकते हैं अपर इवरे discounted price flat 40% का आपको discount winner लेकिन यह offer केवल और केवल आज तक के लिए है 15th December तक के लिए है classes हमारी 30 December से शुरू हो जाएंगी जब भी आप इस वीडियो को देख रहे है make sure that you visit the center हो सकता है आपको एक आदे दिन का grace मिल जाए और आपको यह offer मिल जाए जो 40% का discount आपको मिल रहा है या आपको मेरे code nd life 10 use करने से मिल रहा है आपको यह code use करना पड़ेगा तो ही आपको यह discount यहाँ पर मिलेगा हमारे offline centers Delhi में करोलवाग और मुखरजी नगर में है इसके लावा प्रियाग राज में civil lines में भी offline center बहुत जल्दी आने वाला है आप उसको भी वहाँ पर जाकर भी इंडोल कर सकते हैं अगर आप उस एरिया में रहते हैं लेकिन आपको code यूज करना है nd life 10 अगर आप scholarship अवेल करना चाहते हैं तो इस qr code को fan कीजिए और scholarship का जो भी details है आपको यहाँ पर मिल जाएं चलिए ना यह जो warning points है यह आए है यह point out करते है critical security issues बहुत जादा महतपूर security issues जो कि effect कर रहे हैं Samsung mobile android versions को और जो उनको कहा 11, 12 and 13 यह वाले जो mobile है ना Samsung के उनको जिसमें Samsung के जो latest flagship series है वो भी included है और Galaxy S23 यह भी included है with android 14 update ठीक है जिसमें android 14 का update है यह सारे वो mobile phones है वो you know phones है जिनको highlight किया गया है तो अगर आप में से कोई भी यह वाला phone यूज करते है Samsung का इन में से कोई भी phone यूज करते है तो please update your operating system and your firmware immediately security risk की मैं बात करूँ I'm sorry certain ने outline किये हैं बहुत सारी vulnerabilities in Samsung products जिसमें emphasize किया गया है कि जो attackers है उनके पास यह potential है कि वो जो security restrictions किसी भी operating system में होती है उसको bypass कर सकते हैं that can be done जिस वजह से इन flaws को exploit करते हुए जब यह bypass कर देंगे हमारे security restrictions को तो यह grant कर देंगे unauthorized access to हमारी जो भी sensitive information है और यहां पर यह कुछ भी कर सकते हैं हमारे phone के थू they can actually you know dummy or phone इस तरह से जैसा होता है generally जब हम cyber security की बात करते हैं इस तरह की breach की बात करते हैं और compromise कर सकते हैं targeted system को जिस भी phone को इन्होंने hack किया है जिसमे भी इन्होंने breach किया है अगर हम vulnerabilities की बात करें तो यह weak spots है in devices की security walls में और cyber security जो cyber attackers हैं वो अगर यह openings इनको मिल जाती है तो वो क्या कर सकते हैं मतलब अगर उनको access मिल जाए किसी तरह से security walls को break करके अगर वो आपके phone में access कर सकते है तो उससे क्या क्या हो सकता है वो आपके phone का secret code जो sim pin होता है उसको steal कर सकते है they can shout loud commands to your phone broadcast कर सकते है elevated privilege के साथ आपके private AR emoji files को देख सकते है आपका clock जो है on the castle gate उसको change कर सकते है it's the lock ठीक है उसके बाद आपके जो files जो भी phone में files है उनको ठान सकते है उनके around भूम सकते है arbitrary files का access कर सकते है आपके important information को steal कर सकते है जो की sensitive information भी हो सकती है देखिए आज का समय वो समय है जब हमारे bank details हमारे सभी you know identity details वो सभी हमारे mobile phones में होते है with this kind of attack sensitive information also so you have to be very very careful ठीक है हमारे phone को control किया जा सकता है as a puppet ठीक है और कोई भी arbitrary code वहां से execute किया जा सकता है हमारे पूरे के पूरे phone को take over किया जा सकता है यानि हमारा जो system है phone जो भी targeted system होगा उसको putra से compromise यहाँ पर किया जा सकता है by the cyber attackers now हम अपने phone या device को बचा कैसे सकते हैं चलो problem तो हम इस समझ में आगी अब बचाय कैसे जाएगा तो यहाँ पर Samsung smartphone users को strongly advise किया गया है कि वो promptly अपने security updates को install करें जो भी security updates आपके vendor के थूँ आपको मिलते हैं please update दें यहाँ पर एक बहुत important point यह है कि you please be vigilant बहुत vigilant होना जरूरी है यहाँ पर आपको regularly patch करना है अपने phones को with updates released by the vendors इसके साथ-साथ आपको किसी भी app को install करते हुए बहुत ध्यान रखना होगा do not click on random links वो क्या रहा है ना random links बेजके भी इस तरह के spyware etc आ जाते हैं phone में हमको पता है सब we all have read about them earlier also तो आप कोई भी link मत यहाँ पर click कीजे कोई भी मतलब be very very cautious be very very careful ठीक है please do not visit unfamiliar websites फिल्कुल नहीं visit करनी है especially अगर आपका phone का software updated नहीं है तो please don't do these things install मत कीजे नहीं आपको ठीक है exercise कीजे caution को ध्यान रखिए इसी भी link को click करने से पहले चार बार देखिए कि क्या link relevant है do not just click random links कई बार random links आ जाते हैं हम सो click कर देते हैं क्योंकि वो बहुती you know luring links भेजते हैं तो please don't do that unfamiliar websites को भी मत visit कीजे because this is for your safety for your devices safety and for your you know जो sensitive information है उसकी safety के लिए it is very very important for you to be vigilant here now इसके अलावा along with the samsung users google chrome users को भी यहाँ पर alert जारी किया गया है सरकार के द्वारा certain bulletin में जहाँ पर यह alert आया है उसमें issue किया गया है highly severe rating ठीक है जिसमें कहा गया है कि भाई जो भी लोग google chrome use करते हैं अपने computers में उनके लिए भी एक cause of concern हो सकता है normally हम क्या करते हैं हमें कुछ भी search करना होता है google chrome पर जाते हैं और search कर लेते हैं तो this is for all those people who use chrome also in their laptops or computers यहाँ पर जो alert है उसने warn किया कि बहुत सारी कमजोरियां vulnerabilities हैं तो identify की गई है google chrome में भी sorry और से जो attackers हैं उसको वो enable करते हैं कि वो execute करें कोई भी मनमाना code है ना और जो भी information है वो information वो ले सकते है from the users कैसे उनको lure करके to visit specifically targeted websites ठीक है तो यहाँ पर आपको यहाँ बहुत ध्यान रखना है अच्छा कुछ समय पहले एक मैने वीडियो बनाया था जिसमें हमने बात की थी government spying on us जिसको लेकर push notifications को लेकर हमने पूरा discuss किया था चर्चा की थी यहाँ पर US senator ने दावा किया था कि सरकारे ऐसा कर रही है इस देश की सरकारे हमको नहीं पता लेकिन ऐसा हो रहा है इस संबन में मैं आपको बता दू कि पिछले वहीने क्या हुआ था कि कुछ apple से कुछ notifications आये थे state sponsored attackers trying to remotely compromise iPhones of some leaders in the opposition party ऐसे कुछ notifications आये थे और इस notification से concerns raised हुई थी मतलब मुद्दा उठा था कि क्या सरकार हमारे phones को hack करना चाह रही है जिसके बाद apple ने भी cyber security team है उन्होंने भी meeting की है certain से so ये बहुत नया अभी कुछ recent नहीं हो रहा है ये हो रहा है पिछले काफी समय से चल रहा है so what I'm trying to say is that we have when we use technology we have to be very very responsible we have to be very very vigilant when we are using our phones when we are installing the apps when we are visiting the websites we should not be clicking on to random links from here and there we have to be very very careful हमारे पास पूरी दुनिया हमारे फोन में आ जाती है बहुत असान हो जाते है चीज़ों को अक्सेस करना पर कितनी एजी से सब चीज़ें अक्सेस हो रही है तो उतना ही vulnerable हम हो गए है to all these cyber security breaches and attacks so be very very cautious everyone that'll be all from my side I hope you like this session do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest update thank you so much guys take care, God bless, bye bye